नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम आपको स्वर्ग की अप्सरा उर्वशी के बारे में एक खास कहानी बताने जा रहे हैं, जो शायद आपको नहीं पता होगी। दोस्तों, बहुत समय की बात है, चंद्रवंशी राजा पुरुरवा और स्वर्ग की अप्सरा उर्वशी की प्रेम कथा काफी प्रचलित है। एक दिन उर्वशी धरती की यात्रा पर थी। धरती के वातावरण से उर्वशी बहुत मोहित हो गई। अपनी सखियों के साथ वह धरती पर कुछ समय व्यतीत करने के लिए रुक गई। उर्वशी पर दोबारा स्वर्ग लौटने के लिए उसे बुलाया गया और वह स्वर्ग की तरफ लौट रही थी, लेकिन रास्ते में एक राक्षस ने उसका अपहरण कर लिया। अपहरण करते वक्त उस समय वहां से राजा राजा पुरुरवा की गुजर रहे थे। उन्होंने इस घटना को देखा और वह रथ से राक्षस का पीछा करने लगे और उन्होंने उर्वशी को बचा लिया। और इसी के साथ ही उर्वशी और राजा एक दूसरे की तरफ आकर्षित हो गए। वहीं स्वर्ग की अप्सरा को राजा अपना दिल दे बैठे, लेकिन उर्वशी को दोबारा स्वर्ग लौटना था और दोनों ने भरे मन से एक दूसरे की विदाई की। जुदा होने के बाद दोनों के मन ही मन एक दूसरे का ख्याल निकल नहीं रहा था। लेकिन एक समय ऐसा हुआ, एक बार स्वर्ग में एक नाटक का आयोजन किया गया और इस नाटक में उर्वशी को लक्ष्मी माता का किरदार निभाना था। किरदार निभाते समय उर्वशी ने अपने प्रियतम के तौर पर भगवान विष्णु का नाम लेने के बजाय राजा का नाम ले दिया। यह देखकर नाटक को निर्देशित कर रहे भारत मुनि को क्रोध आ गया और उन्होंने उर्वशी को श्राप दे दिया कि वह एक मानव की तरह आकर्षित होने के कारण उसे पृथ्वी लोक पर रहना पड़ेगा और मानवों की तरह ही संतान भी पैदा करनी होगी। यह श्राप उर्वशी के लिए वरदान जैसा साबित हुआ, क्योंकि वह खुद यही चाहती थी। वह जल्दी से पृथ्वी लोक पहुंची और राजा से मिली और अपना प्यार का इजहार किया। राजा ने भी उर्वशी के समक्ष विवाह का प्रस्ताव रखा, लेकिन उर्वशी ने उनके सामने तीन शर्तें रखी। उर्वशी ने कहा कि मेरी पहली शर्त ये है कि आपको मेरी दो बकरियों को हमेशा सुरक्षा प्रदान करनी होगी। दूसरी शर्त ये है कि वह हमेशा घी का ही सेवन करते हैं, तो उन्हें घी खिलाना होगा। और तीसरी शर्त ये है कि केवल शारीरिक संबंध बनाते वक्त ही दोनों एक दूसरे को निवस्त्र देख सकते हैं। राजा ने मंजूरी भर दी और दोनों का विवाह हो गया। कुछ समय बाद स्वर्गलोक के देवताओं को बहुत ही अटपटा लगने लगा, क्योंकि उन्हें उर्वशी की कमी खल रही थी और ऐसा माना जाता है कि जैसे ही उर्वशी गई, स्वर्ग से रौनक चली गई। इसीलिए देवी देवताओं ने दोनों को अलग करने की सोची।
इस योजना के तहत एक रात उर्वशी की बकरियों को गांधर्वों ने चुरा लिया और शर्त के मुताबिक बकरियों की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी राजा की थी। बकरियों की आवाज़ सुनने पर उर्वशी ने राजा को उन्हें बचाने के लिए कहा और उस समय राजा निर्वस्त्र थे। वह जल्दबाजी में निर्वस्त्र ही बकरियों को बचाने के लिए दौड़ पड़े। इस दौरान देवी देवताओं ने स्वर्ग से बिजली चमकाकर उजाला कर दिया और दोनों ने एक दूसरे को निवस्त्र देखा। इस घटना से उर्वशी की शर्त टूट गई और शर्त के टूटते ही उर्वशी को स्वर्गलोक के लिए रवाना होना पड़ा। दोनों बेहद ही दुखी थे। हालाँकि उर्वशी अपने साथ अपना और राजा का बच्चा लेके गई, लेकिन कहते हैं कि बाद में दोबारा वह कई बार मिले और उनकी बहुत सारी संतानें पृथ्वी लोक पर जन्म लेती रही। दोस्तों, ये थी स्वर्ग की अप्सरा की एक बेहद अद्भुत कहानी। अगर आपको हमारी ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।